Hello guys, this is Brijesh Kumar HBS study point के माध्यम से मेरे प्रिय दोस्तों, आज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी ने क्या है आपका जो आंसर की है रिलीज़ कर दी गई है। सारे जितने भी आपके 51 प्लस जो सब्जेक्ट थे आपके पीएचडी के, वहाँ पर आंसर की सभी सब्जेक्टों को क्या है रिलीज कर दी गई है और आप उसमें जा कर के अपने चेक चेकअप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे क्या क्या है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आज की ब्रेकिंग न्यूज़ है HBS study point से। तो जैसे क्या है तो साइट पर चलेंगे और साइट पर देखेंगे तो साइट पर जैसे ही आप पहुँचते हैं और यहाँ से आप लोग ऐसे खुल के पेज आएगा ये क्लियर फ्रेंड। और जैसे ये पेज खुल गया और पेज खुलते ही आपको लिखा है आंसर की, आंसर की पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट 2023 और 24। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी क्या है आंसर की ओपन हो जाएगी, क्लियर फ्रेंड। और इस तरह से आंसर की क्या है, आंसर की पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम 2024। तो मेरे प्रिय दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आती है प्लीज़ उसे लाइक शेयर और शेयर करें, क्योंकि आपकी फैमिली, आपकी फैमिली के हमारे सदस्य हैं और हम सब एक दूसरे मिलकर काम कर रहे हैं, एक दूसरे के सहयोग में काम कर रहे हैं, तो कुछ तो बनता ही है। तो मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ पर क्या है, जैसे सारे जितने भी हमारे सब्जेक्ट हैं आप इसमें आप जाएंगे और इसको क्या है क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे ये सारे सब्जेक्ट हैं और जैसे या जिसमें जिसका आपका जिस सब्जेक्ट का हो उसमें आपको क्लिक करेंगे और वहाँ पर खोलेंगे। जैसे मानो मैंने एक ज्योग्राफी खोला और ज्योग्राफी जैसे मैं करता हूँ यहाँ डाउनलोड मांगेगा और डाउनलोड मिलते ही यहाँ पर क्या है इसको ऑन करना है। और जैसे ही आप पेपर का है ये आपका डाउनलोड हो रहा है और डाउनलोड होने के बाद इसे ओपन कर देंगे और ओपन होने के बाद आपकी क्या है एडोब, एडोब हो जाएगा और एडोब एडोब में चला जाता है। उसके बाद ये आपका आ, पे, पेपर क्या है आपके जो आंसर की है आपकी की ओपन ऑन हो रही है, क्लियर फ्रेंड। और आपके पास जो कार्बन कॉपी है, क्लियर फ्रेंड, जो कार्बन कॉपी है, कार्बन कॉपी में आपने मेंशन किया हुआ जब आप पेपर दे रहे होंगे तो वहाँ पर आपका ए बी सी डी करके क्या है आप पर पेपर सेट सेट मिला था। लेकिन यहाँ टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन आपको यहाँ दे रखे हैं और यहाँ देखेंगे ए और बी और सी और डी, इस तरह से ये आपको क्या है पेपर सेट है। और यहाँ पर ए के जो आंसर है ये दे रखे हैं और बी के ये आपके, सी के ये दे रखे हैं और डी के इधर दे रखे हैं। और ये लिखा है PhD entrance examination 2024 geography 0.28, इस तरह से ये दे रखा है क्लियर फ्रेंड। और इस तरह से ये सारा दे रखा है, राइट। तो इस तरह से आप इसको क्या है चेक चेकअप कर सकते हैं, कोई आपके जो भी हो क्लियर। और भी कोई हम देख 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 सकते हैं कि कोई भी हम और दूसरी नेक्स्ट खोल के देखते हैं तो आपकी वो भी क्या है खुल के आ जाएगी, क्लियर फ्रेंड। थोड़ा सा साइट स्लो है। जिस तरह से आप हिंदी खोलें, हिस्ट्री खोलें तो हिस्ट्री के आपके सेम वैसे डाउनलोड होगी और डाउनलोड होने के बाद फिर आपको क्या है स्टार्ट ना हो जाएगी और ऑन करके इसको क्या है खोल सकते हैं। तो मेरे प्रिय दोस्तों, ये आपकी क्या है आंसर की खुल चुकी है और इस तरह से आप इसमें हिस्ट्री के जितने भी क्वेश्चन हैं आपके आपने आंसर दिया था वो उसके यहाँ पर क्या है आंसर शीट इस पर डाउनलोड कर दी है, जिस तरह से आपको ये सारा है। क्लियर फ्रेंड, तो इस तरह से आप देख रहे होंगे। और इसके बाद जैसे ही आप आएंगे, अब बात आती है कि आपत्ति, आपत्ति कैसे लगाई जाए। यहाँ तो यहाँ पर आयोग और हमारी यूनिवर्सिटी ने ये दे रखा है कि आंसर की तो दे रखी है, लेकिन क्वेश्चन आईडी नहीं दे रखी है, यानी क्वेश्चन पेपर नहीं इसमें डाउनलोड किया है। तो वो बच्चे यहाँ पर क्या बहुत परेशान हैं कि पीएचडी के जो क्वेश्चन आंसर नहीं होंगे तो आपत्ति कैसे दर्ज करेंगे। फिर यहाँ पर दे रखा है please send your object objection in any if any on the email dear research of the H B S dot D B R U dot N U P two dot dot ये दे रखा है अट्ठाईस आठ दो हज़ार चौबीस तक आप इस पर करेंगे। तो किस तरह से की जाएगी मेरे ये समझ में नहीं आ रहा है, पेपर कहाँ से होगा। मेरे आप कहीं भी देखेंगे कहीं पेपर आपका नहीं दे रखा, ये आपकी क्या है आंसर की दे रखी है, ये टोटल आंसर की है। और यहाँ पर कहीं ऐसा मेंशन नहीं है कि यहाँ पर कुछ भी आ, जो पेपर से रिलेटेड हो। ये दे रखा है आपका आ, आंसर की और एडमिट कार्ड और पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट और यहाँ पर गाइडलाइंस। तो आप कोई बच्चा यानी कि कोई भी बच्चा है अगर उसके पता है कि मेरा ये क्वेश्चन यहाँ पर गलत था या सही था, तो वो किस तरह से बताएगा कि ये मेरा क्वेश्चन फर्स्ट यानी कि ऑप्शन उसने ए लगाया है और इसमें ऑप्शन सी माना है, तो ये तो आपको ए क्वेश्चन था ए में, तो ये क्वेश्चन बी में है आपका ऑप्शन डी माना है और इस आप इसमें जो यूनिवर्सिटी मान रही सी मान रही है। तो इस तरह से आपको आपत्ति कैसे लगाई जाए, किस क्वेश्चन पर आपत्ति लगाई जाए, ये समझ में नहीं आ रहा है। तो ये यहाँ पर क्या है, मैंने अभी आ, मैसेज भेजा है और आप भी इसमें क्या है मैसेज कर सकते हैं। आप यहाँ जाएंगे और इसमें आ, जैसे ये खुलता है और यहाँ पर जैसे पहुँचेंगे और जैसे ही ऑन होता है, जो मेरे बहन भाई हमसे जुड़े हुए हैं और जो हमारी वीडियो को देख रहे हैं, और यहाँ पर सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट मेन कंडीशन क्या है वहाँ लिख करके और मेन चीज़ यहाँ पर मेंशन कर देनी है और बता देनी है कि आपको क्या है हमारे पेपर को डाउनलोड या हमारे साइट पेपर को डाल दिया जाए, जिससे हम क्या है ऑब्जेक्शन लगा सकें। इस तरह से एक ऑब्जेक्शन कैसे लग सकता है, ऐसा तो नामुमकिन है। क्लियर क्वेश्चन किस कितनों किसको याद होंगे, कोई क्वेश्चन हमने ये लगाया था इसका आंसर ये था, हमने ये क्वेश्चन लगाया तो इसका आंसर ये था। क्लियर फ्रेंड, तो इस तरह से ये सारा मैटर था और जो आपको क्या है इन्फॉर्मेशन देनी थी। क्लियर फ्रेंड, तो इस तरह से ये आप इसमें आप एक चेक कर सकते हैं। क्लियर फ्रेंड, तो मैंने अभी आपको दिखाई थी ज्योग्राफी की, और जिस तरह से आपका ज्योग्राफी वैसे डाउनलोड कर ली, और मैंने इसका यहाँ और भी आ, इस यूनिवर्सिटी की साइट पर देखा था, कहीं भी पेपर को डाउनलोड नहीं किया है। और जैसे ही आप इसको खोलते हैं और यहाँ और और भी साइट देखेंगे, यहाँ पर जो भी पेज है खुल के आता है तो ये आपको दे रखा है। यहाँ सारी जो भी चीज़ है, इन्फॉर्मेशन है, वो यहाँ पर मेंशन कर रखी है। बट यहाँ पर क्या है, वो पेज खुलता है और इस पेज पे आपका मेंशन किया है आंसर की पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम 2023 और 24 ये दे रखा है। और इसमें कुछ मेंशन नहीं है, और तो सारी वैसी इन्फॉर्मेशन जो पहले इसमें आ, करा चुके हैं ये लोग। क्लियर, जैसे API score, application applied for assistant professor list two, ये सारा दे रखा है इस तरह से ये। क्लियर फ्रेंड, तो आप इसमें देख सकते हैं। तो मेरे प्रिय दोस्तों, इस तरह से कोई इसमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, हाँ? और जैसे मुझे अपडेट मिलती है तो मैं आपको क्या है अपडेट कर दूंगा। क्लियर फ्रेंड, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ उसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। और जैसे जैसे आपको पता है इसके बाद आप जैसे ही आंसर आपके चेक कर लेंगे और चेक करने के बाद आपको पता चल जाएगी कि आपके क्वेश्चन कितने सही हो रहे हैं। अब जैसे आपको मत पता है कि आपके जो क्वेश्चन आपके जो आपके जो क्वेश्चन मानो सपोज किसी बच्चे के क्वेश्चन फिफ्टी प्लस अगर क्वेश्चन सही है तभी वो पासिंग होगा। अगर आप फिफ्टी से नीचे रहते हैं तो वो पास नहीं माना जाएगा। क्लियर फ्रेंड, और जैसी भी गाइडलाइंस है मैं आपको बता दूं क्या क्या है इसके अंदर। क्लियर फ्रेंड, तो ये आज की क्या है इन्फॉर्मेशन जो आपको देनी थी, आपकी आंसर की रिलीज कर दी गई है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी से। और जैसे जैसे ही मुझे इन्फॉर्मेशन लगी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। Thank you, bye bye and take care.